जय हिंद प्यारे साथियों, आप सभी को बता दें कि उत्तराखंड पुलिस में कांस्टेबल की 2000 new vacancy आ चुके हैं, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसके बारे में अपडेट आपको पहले ही दे दी गई थी कि 2000 new vacancy आने वाले हैं। अब इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, तो पूरी चीजें आपको इस वीडियो में मैं क्लियर करूंगा। तो अगर आप उत्तराखंड पुलिस में भर्ती होना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देख लेना, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पर प्रेस कर लेना, ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक इन्फॉर्मेशन आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ते हैं, नोटिफिकेशन की तरफ चलते हैं, आपको सारी चीजें क्लियर करते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है और यहाँ पे तीस अक्टूबर दो हजार चौबीस को ही ये नोटिफिकेशन आपका रिलीज हुआ है। जिसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे सारी डिटेल्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगी, जिसमें चयन हेतु विज्ञापन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सारी चीजें यहाँ पे आप सभी को दी हुई है। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा सीधी भर्ती के माध्यम से उत्तराखंड पुलिस विभाग के अंतर्गत समूह गा के आरक्षी जनपदीय पुलिस पुरुष तथा आरक्षी पीएसी आईआरबी पुरुष के रिक्त पदों पर चयन हेतु विज्ञापन। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो विज्ञापन प्रकाशन की जो तिथि है वो आपको दी गई है तीस अक्टूबर दो हज़ार चौबीस। इसके साथ ही ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि है आठ नवंबर दो हज़ार चौबीस। इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि रहेगी उनतीस नवंबर दो हज़ार चौबीस। उनतीस नवंबर दो हज़ार चौबीस तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही में लिखित परीक्षा की जो डेट रहेगी वो रहेगी पंद्रह जून दो हज़ार पच्चीस। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से भर्ती निकाली गई है, जिसमें अगर आप देखेंगे तो जो जनपदीय पुलिस रहती है, यानी कि आप सभी की जैसे सीपीएम बोलते हैं आपकी सिविल पुलिस, इसमें टोटल जो वैकेंसी निकाली गई है वो सोलह सौ वैकेंसी निकाली गई है, जो कि पुरुष के लिए रहेंगी। साथ ही में आपकी जो पीएसी और आईआरबी जो रहती है, इसमें आप सभी की निकाली गई है टोटल चार सौ वैकेंसी। टोटल मिला के आपकी जो वैकेंसी हो जाती है दो हज़ार वैकेंसी आप सभी की यहाँ पे निकाली गई है। तो ये नंबर ऑफ वैकेंसी आप सभी को यहाँ पे क्लियर हो जाती है कि कितनी आपकी वैकेंसी निकली है। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं और सारी चीजें आप सभी को क्लियर करते हैं। तो वन बाय वन करके एक एक चीज आप सभी की यहाँ पे क्लियर होती रहेगी। अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा पदों का विवरण। तो यहाँ पे पदों का विवरण आप सभी को दिया गया है कि कितनी कितनी वैकेंसी कहाँ पे निकाली गई है, वो सारी चीजें भी यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएंगी। अब यहाँ पे नीचे आगे बढ़ते हैं और बाकी की चीजें आप सभी को यहाँ पे क्लियर करने का प्रयास करते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि रिक्तियों का विवरण आप सभी को दिया गया है, तो रिक्तियों का विवरण आप सभी देख सकते हैं। इसमें टोटल आपको कैटेगरी वाइज ये वैकेंसी देखने के लिए मिल जाएंगी कि कौन सी कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है, वो यहाँ पे आप सभी को बताई गई है। इसके अलावा अगर आप नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आप सभी को बाकी की चीजें देखने के लिए मिल जाएंगी, जिसमें आप सभी को सैलरी देखने के लिए मिल जाएगी इक्कीस हजार सात सौ से लेकर उनहत्तर हजार सौ रुपये यहाँ पे आप सभी को सैलरी मिलने वाली है, जो कि आपकी लेवल थ्री की सैलरी रहेगी। एज लिमिट आपकी जो रहेगी अट्ठारह से बाईस साल आपकी एज लिमिट रहेगी, ये भी आपको क्लियर कर दिया गया है। पद स्वरूप आप सभी का रहेगा, स्थायी आपका पद रहने वाला है। साथ ही में शैक्षणिक जो आपकी अर्हता रहने वाली है, यानी अनिवार्य अर्हता आप सभी देख सकते हैं। उत्तराखंड विद्यालय शिक्षा परिषद रामनगर नैनीताल द्वारा मान्य इंटरमीडिएट परीक्षा उत्तीर्ण या उसके समकक्ष अर्हता होनी चाहिए, यानी कि आपने यहाँ से कर रखा हो इंटरमीडिएट या इसके समकक्ष अगर आपके पास और कोई क्वालिफिकेशन है तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी का यहाँ पे कुछ अधिमानी अर्हता है जिसका बेनिफिट आपको अलग से मिलता है और नॉर्मली आपको इस तरीके से बेनिफिट नहीं मिलता है। बाकी का क्वालिफिकेशन आप सभी की जो रहेगी वो ट्वेल्थ पास ही होनी चाहिए। बाकी का अब आ जाते हैं यहाँ पे हाइट वगैरह कितनी होनी चाहिए वो आप सभी को यहाँ पे बताया गया है, तो आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं। तो हाइट आप सभी की दोनों के लिए सेम रहेगी, यानी कि जो आपकी जनपदीय पुलिस रहेगी उसके लिए भी और आपकी जो पीएसी आईआरबी है उसके लिए भी सेम रहेगी। तो सामान्य और अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जाति के जो कैंडिडेट हैं उनकी लंबाई होनी चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और पर्वतीय क्षेत्र से अभ्यर्थी जो आते हैं उनके लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर। अगर एसटी कैंडिडेट हैं तो उनकी लंबाई एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर होनी चाहिए, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम बात करें कि सीना कितना होना चाहिए तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एसटी और पर्वतीय क्षेत्र को छोड़कर बाकी की सभी कैटेगरी का जो सीना होना चाहिए सेवेंटी एट पॉइंट सेंटीमीटर से लेकर eighty three point eight centimetre होना चाहिए, यानी पाँच सेंटीमीटर का फैलाव होना चाहिए। नॉर्मल अठहत्तर दशमलव आठ सेंटीमीटर होना चाहिए। पर्वतीय क्षेत्र और एसटी कैटेगरी से आते हैं तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, आप सभी को ये दिखाया गया है, सारी चीजें देख सकते हैं। एसटी कैटेगरी के लिए यहाँ पे कितना होना चाहिए, 76.3 से लेके 81.3 सेंटीमीटर यहाँ पे सीना होना चाहिए, वो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और बाकी की चीजें आप सभी को यहाँ पे क्लियर करते हैं। पर्वतीय क्षेत्र का जो निर्धारण है वो यहाँ पे बताया गया है कि कैसे होता है, तो आप सभी को उसके बारे में पता ही होगा। इसके अलावा यहाँ पे आप सभी को बता दें आपकी शारीरिक दक्षता परीक्षा जो होती है, यानी कि जो आपका फिजिकल होता है वो आप सभी का हंड्रेड मार्क्स का होता है। यहाँ पे क्लियर देख सकते हैं, ऐसे अभ्यर्थी जो शारीरिक मानक परीक्षण में सफल घोषित हों उनकी उत्तराखंड जनपदीय पुलिस, आरक्षी पुलिस एवं उत्तराखंड आरक्षी पीएसी आईआरबी पुलिस हेतु शारीरिक दक्षता परीक्षण परीक्षण में आइटम आइटम बार निर्धारित अंकों का विवरण दिया गया है कि 100 अंकों का यहाँ पे आपका ये एग्जामिनेशन होता है, जिसमें पहला इवेंट होता है क्रिकेट थ्रो बॉल जो कि आपका 20 नंबर का रहता है अधिकतम। तो इसमें आप सभी को दूरी के अकॉर्डिंग नंबर दिए जाते हैं जो कि आप सभी यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं और आगे आप सभी को चीजें क्लियर करते हैं। फिर आपकी लंबी कूद होती है 20 नंबर की, फिर आपकी चिनअप होती है ये आपकी 20 नंबर की होती है। फिर इसके अलावा नंबर 4 पे आपकी बैठक होती है 10 नंबर की और दंड आप सभी के 10 नंबर के होते हैं। इसके अलावा होती है दौड़ आप सभी की, जो कि आपको यहाँ पे 20 मिनट में दिया गया है कि अगर आप करते हैं 3 किलोमीटर की तो 10 नंबर दिए जाएंगे, 18 मिनट में करते हैं तो 12 नंबर दिए जाएंगे, इसलिए अधिकतम यहाँ पे 20 नंबर आप सभी को दिए जाते हैं। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कि जो कैंडिडेट शारीरिक दक्षता परीक्षा में सफल होंगे उन्हें लिखित परीक्षा में सम्मिलित किया जाएगा, यानी कि रिटन एग्जामिनेशन होगा सेकंड फेज में। और इसके लिए आप सभी को सारी चीजें बताई गई हैं कि जो आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी उसमें शारीरिक दक्षता परीक्षा और लिखित परीक्षा रिटन एग्जामिनेशन दोनों को जोड़ के इसकी मेरिट लिस्ट बनेगी। अगर आप चाहते हैं कि हम उत्तराखंड पुलिस का स्पेशल बैच चलाएं अपने एप्लीकेशन पे तो आप हमें कमेंट करके बता दीजिएगा, आप सभी के लिए यहाँ पे स्पेशल बैच भी स्टार्ट कर देंगे। इसके अलावा यहाँ पे लिखित परीक्षा का पाठ्यक्रम आप सभी को बताया गया है, वो भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपका एग्जामिनेशन होगा 100 मार्क्स का आपका एग्जामिनेशन होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप के मल्टीपल क्वेश्चन आप सभी को पूछे जाएंगे, 2 घंटे का आपका पेपर होगा और जो कि कैटेगरी वाइज भी आप सभी को बता दिया गया है कि कितने कितने प्रतिशत कौन सी कैटेगरी को लेके आने पड़ेंगे, यानी अनिवार्य रहेंगे, वो चीजें भी यहाँ पे आप सभी को क्लियर की गई हैं, तो वो आप सारी चीजें यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं।
इसके अलावा अगर आगे बढ़ें तो यहाँ पे ऑफलाइन लिखित परीक्षा भी हो सकती है और ऑनलाइन भी हो सकती है, दोनों प्रोसेस आप सभी के लिए रह सकते हैं। तो वो सारी चीज़ें दे दी गई हैं, साथ ही में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, वो भी आपको क्लियर कर दिया है। अगर मैं बात करूं उम्र की गणना कब से की जाएगी तो एक जुलाई दो हज़ार पच्चीस से, एक जुलाई 2024 से आपकी उम्र की गणना की जाएगी, ये भी यहाँ पे आप सभी को क्लियर कर दिया गया है। तो ये आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि उम्र की गणना आपकी कब से होनी है। इसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आप सभी को आवेदन हेतु पात्रता आप सभी को दी गई है। तो आवेदन हेतु पात्रता क्या चाहिए वो आप सभी को यहाँ पे सारी चीजें बताई गई हैं। तो आप सभी देख सकते हैं कि अभ्यर्थी यहाँ पे उत्तराखंड राज्य का मूल निवासी होना चाहिए, स्थायी निवास प्रमाण पत्र धारक होना चाहिए, तभी वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। अदर जो कैंडिडेट हैं वो इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं, आउटसाइडर उत्तराखंड के अलावा। तो यहाँ पे आप सभी को इंटरमीडिएट आप पास होने चाहिए, तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने आप सभी को क्लियर कर दी हैं। तो अगर आप इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये कंडीशंस आपको पूरी करनी होंगी। बाकी का आप सभी को यहाँ पे Syllabus वगैरह जो है वो नीचे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। एप्लीकेशन फीस यहाँ पे देख सकते हैं, अनारक्षित और अन्य पिछड़ा वर्ग को तीन सौ रुपये, एस सी एस टी को डेढ़ सौ रुपये एप्लीकेशन फीस देनी होगी। अगर आप अनाथ हैं तो जीरो एप्लीकेशन फीस है आपके लिए, आप फ्री में इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। पूरी चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियर कर दी हैं। बाकी का अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और अगर इसके लिए डेडिकेट बैच आप सभी को चाहिए जिससे आप Uttarakhand Police Constable की तैयारी कर पाएं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।